हिजबुल्लाह ने अपने नए नेता के नाम का किया ऐलान। हसन नसरल्लाह के मारे जाने के बाद अब हाशिम सफीद्दीन को सौंपी गई हिजबुल्लाह की कमान। इजराइल के हमले में हुई नसरल्लाह की मौत। इजराइल ने जारी किया बेरूत के दक्षिणी उपनगर में रिहायशी इमारत पर हमले का वीडियो। IDF का बयान, सटीक हमले का लक्ष्य हिजबुल्लाह नेता हसन नसरल्लाह था। लेबनान के बेरूत में इजरायली हमलों में नष्ट हुई इमारत, इसी इमारत के अंदर मौजूद था हिजबुल्लाह नेता हसन नसरल्लाह। आसपास की कई इमारतें भी हुई तबाह। वॉशिंगटन पोस्ट के एक रिपोर्ट में दावा, नसरल्लाह को मारने के लिए गिराया गया अमेरिका निर्मित 900 किलोग्राम वजन का बम और इसी हमले में गई हिजबुल्लाह चीफ की जान। इजरायली सेना का दावा, IDF के हमले में मारा गया हिजबुल्लाह का एक और बड़ा अधिकारी। हिजबुल्लाह की केंद्रीय परिषद के उप प्रमुख नबील कावेक को मारने का दावा किया। लेबनान में इजराइल के हमले में हिजबुल्लाह का एक और कमांडर मारा गया। बद्र यूनिट का कमांडर अबू अली रिदा ढेर। IDF के हमले में सुन्नी समूह अल जमा अल इस्लामिया के नेता मोहम्मद लहरूज अपने परिवार के साथ मारा गया। लेबनान में इजराइल के हमले में मारे गए लोगों का किया गया अंतिम संस्कार। इजरायली हवाई हमलों में एक ही परिवार के 6 लोगों की जान गई। हिजबुल्लाह नेता हसन नसरल्लाह की मौत पर पाकिस्तान में भी प्रदर्शन। कराची में प्रदर्शनकारियों और पुलिस के बीच हिंसक झड़प। प्रदर्शनकारियों को अमेरिकी वाणिज्य दूतावास तक मार्च करने से रोका गया। हिजबुल्लाह चीफ की मौत पर शोक समारोह का आयोजन। हजरत अब्बास में रखी गई शोक सभा। लोगों ने इजराइल के खिलाफ जाहिर किया अपना गुस्सा। नसरल्लाह की मौत को लेकर ईरान के संसद में लोग इकट्ठा हुए, सांसद इकट्ठा हुए, इजराइल के खिलाफ नारे लगाकर विरोध जताया। इजराइल के खिलाफ जंग जारी रखने की चेतावनी दी। लेबनान में इजराइल के हमलों में मची भगदड़। अपने घर खाली करके सुरक्षित ठिकानों की तलाश में सीरिया सीमा की तरफ जाते दिखे लोग। दक्षिणी लेबनान से बड़ी संख्या में पलायन। लेबनान की राजधानी बेरूत में इजराइल के हमलों का विरोध। दुनिया भर में कई देशों में इजराइल के खिलाफ सड़कों पर उतरे लोग। नीदरलैंड्स के शहर आइंडहोवन और उट्रेच में प्रदर्शन। तुर्की में भी लोगों ने किया इजराइल के खिलाफ प्रदर्शन। इजरायली वाणिज्य दूतावास के सामने इकट्ठा हुए लोग। नसरल्लाह की मौत पर इजराइल के खिलाफ की नारेबाजी। नसरल्लाह की मौत को लेकर ईरान के प्रमुख शिया धर्मस्थल पर काला झंडा फहराया गया। इस्लामिक संस्कृति में शोक का प्रतीक है काला झंडा। नसरल्लाह की मौत की पुष्टि के बाद शोक मनाया। नसरल्लाह की मौत को लेकर जम्मू कश्मीर में भी प्रदर्शन की तस्वीरें। सोशल मीडिया पर भड़काऊ पोस्ट के चलते सुरक्षा बढ़ी। दंगा भड़काने के आरोप में 3 लोगों को लिया गया हिरासत में। नसरल्लाह की मौत पर लखनऊ में मुस्लिम धर्मगुरुओं का ऐलान। 3 दिन तक लगातार शोक मनाने की घोषणा। शिया मुस्लिम बहुल्य इलाकों में बंद रहेंगी दुकानें। धार्मिक इमारतों पर लगेंगे काले झंडे। हसन नसरल्लाह की मौत पर शिया समुदाय में आक्रोश। लखनऊ के छोटे इमामबाड़ा से लेकर बड़ा इमामबाड़ा तक हजारों की संख्या में शिया मुसलमानों ने विरोध मार्च निकाला।
यमन में हूती के ठिकानों पर इजराइल के हवाई हमले, दर्जनों विमानों ने हूती के ठिकानों पर गिराए बम। इजराइल बोला, देश के नागरिकों को नुकसान पहुंचाने वालों पर इसी तरह से होगी कार्रवाई। यमन में इजराइल के हवाई हमलों के बाद आग लगी। होदेदा शहर में आग पर काबू पाने की कोशिश करते दिखे फायर फाइटर्स। इजरायली हमलों में 4 लोगों की मौत, 33 लोग घायल। इजरायली सेना ने यमन के होदेदा शहर में बिजली संयंत्रों और समुद्री बंदरगाह सुविधाओं को अपना निशाना बनाया। होदेदा शहर में 2 बिजली संयंत्र तबाह हो गए। हमलों के बाद आसमान में उठा धुएं का गुबार। पिछले कुछ घंटों के दौरान यमन में इजराइल ने 10 से ज्यादा हवाई हमले कर दिए। इजराइल पर हुए हमलों के जवाब में हुई कार्रवाई। हूती विद्रोही बोले, नहीं रुकेंगे इजराइल के जहाजों पर हमले। इजराइल के रक्षा मंत्री का बयान, कहा आईडीएफ ने यमन में हूती के ठिकानों पर किए जबरदस्त अटैक। इजराइल के नागरिकों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करने वालों को बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। यूक्रेन के शहर जापोरिजिया पर रूस के हमले, बमबारी में 16 लोग घायल। शहर के अलग अलग हिस्सों में रूस ने गिराए बम, एक ऊंची इमारत, कई घर क्षतिग्रस्त। चलिए अब 9 सेकंड न्यूज में बात होगी जम्मू कश्मीर और हरियाणा में चुनाव की। बीजेपी कांग्रेस ने कहां पर बागियों पर बड़ी कार्रवाई की है, चुनाव से जुड़ा पूरा अपडेट जानते हैं 9 सेकंड न्यूज में। हरियाणा में चुनाव प्रचार के आखिरी 4 दिनों में कांग्रेस ने अपनी पूरी ताकत झोंकी। आज राहुल गांधी निकालेंगे हरियाणा विजय संकल्प यात्रा। अंबाला से कुरुक्षेत्र तक ये यात्रा रहेगी। कांग्रेस की नेता कुमारी सैलजा ने हरियाणा के लिए पार्टी के घोषणा पत्र पर कहा कि हमारे वादे हमेशा होते हैं सच्चे। कांग्रेस को मिल रहा है जनता का भरपूर समर्थन। इस बार बनेगी कांग्रेस की सरकार। करनाल में मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कांग्रेस के नेता राहुल गांधी पर हमला बोला। कहा हार के डर से प्रचार में नहीं उतरे राहुल, हरियाणा पर्यटन स्थल है, उनको आना चाहिए। abp news से बोले हरियाणा के पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा, पार्टी में कोई मतभेद नहीं, पूर्ण बहुमत से हरियाणा में बनेगी कांग्रेस की सरकार, सीएम पर फैसला हाईकमान ही लेगा। चुनाव प्रचार करने के लिए अंबाला पहुंची कांग्रेस की सांसद कुमारी सैलजा ने कहा हरियाणा में कांग्रेस की वापसी होगी, सीएम का चेहरा चुनाव के बाद पार्टी हाईकमान तय करेगा। हरियाणा में बीजेपी और कांग्रेस ने बगावत करने वाले नेताओं पर की कार्रवाई। बीजेपी ने 8, कांग्रेस ने चुनाव लड़ रहे 2 निर्दलीय उम्मीदवारों को पार्टी से बाहर किया। फरीदाबाद के बड़खल विधानसभा से कांग्रेस के प्रत्याशी विजय प्रताप का मंच गिरा, माला पहनाते समय गिरा मंच, मंच पर समर्थकों की भारी भीड़ थी। हरियाणा के रोहतक में जेपी नड्डा ने कहा कांग्रेस का मतलब है कुशासन, कांग्रेस ने 3 लोकों, धरती, जल, आकाश में भ्रष्टाचार किया, प्रदेश में तीसरी बार बीजेपी की सरकार बनने का दावा किया।
असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने बीजेपी के उम्मीदवार के लिए हरियाणा में के जींद में रैली की। कहा कि हरियाणा में फिर से बन रही है बीजेपी की सरकार, नायब सैनी फिर से बनेंगे मुख्यमंत्री। फरीदाबाद शहर से आम आदमी पार्टी उम्मीदवार प्रवेश मेहता हुए बीजेपी में शामिल। बीजेपी के प्रत्याशी विपुल गोयल को समर्थन दिया। कहा मोदी सरकार में बह रही है विकास की गंगा। हरियाणा के कैथल में ब्राह्मण समाज सम्मेलन में सीएम योगी पर भड़के रणदीप सिंह सुरजेवाला। बोले योगी आदित्यनाथ का नाम तक असली नहीं, ब्राह्मणों को मारकर योगी आदित्यनाथ का कद बड़ा हुआ। यूपी के सीएम पर सुरजेवाला के विवादित बयान पर बीजेपी ने किया पलटवार। पार्टी के नेता यासिर जिलानी ने कहा हरियाणा के लोग इसका जवाब देंगे, कांग्रेस को ब्राह्मण समाज से वोट नहीं मिलेगा। हरियाणा के रण में चुनावी सभा के दौरान आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल का बड़ा दावा। कहा बिना उनकी पार्टी के समर्थन के हरियाणा में नहीं बनेगी किसी की भी सरकार। जम्मू कश्मीर के गुरेज में चुनावी सभा में गरजे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, पाकिस्तान को चेतावनी दी। कहा यह नया हिंदुस्तान है, आतंकवादियों के खिलाफ सरहद पार पर भी होती है कार्रवाई। तो वहीं बीजेपी के नेता अनुराग ठाकुर ने पीडीपी, कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस पर भी साधा निशाना। आतंकवाद का समर्थन करती हैं तीनों पार्टियां। 10 साल के मोदी राज में जम्मू कश्मीर में आया है बदलाव। जम्मू कश्मीर में तीसरे और अंतिम चरण की वोटिंग से पहले सुरक्षा व्यवस्था कड़ी की गई। सोपोर में अतिरिक्त सुरक्षाकर्मी तैनात, पोलिंग बूथ पर सीसीटीवी के जरिए होगी निगरानी। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में अवामी इत्तेहाद पार्टी के चीफ इंजीनियर रशीद की गाड़ी पर हुआ हमला। गाड़ी पर खड़े होकर वो प्रचार कर रहे थे, हमले में टूटे गाड़ी के शीशे। जम्मू कश्मीर में प्रचार के दौरान बीमार हुए कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, बीजेपी पर निशाना साधा। कहा वो जल्दी मरने वाले नहीं हैं, जब तक पीएम मोदी को नहीं हटाएंगे तब तक रहेंगे जिंदा। बीजेपी ने शाहनवाज हुसैन ने खड़गे की लंबी उम्र के लिए दुआ की। कहा कि वो 100 साल तक जिएं क्योंकि मोदी जी लंबे समय तक बने रहेंगे पीएम, तब तक उनको देखते रहेंगे खड़गे। चलिए देश की राजनीति में क्या चल रहा है आइए दिखाएं आपको राजनीति से जुड़ी कुछ और बड़ी खबरें 9 सेकेंड न्यूज में। यूपी में 10 सीटों के लिए उपचुनाव से पहले हुई पाकिस्तान की एंट्री। पशुपालन मंत्री धर्मपाल सिंह ने किसान सम्मेलन में कहा इतने जोर से बोलो राम राम कि दहल जाए पाकिस्तान का सीना। पश्चिमी यूपी में बीजेपी के कद्दावर नेता संगीत सोम ने अपना बयान कबूला। बोले कि अधिकारियों को जूता से पिटवाने की धमकी दी थी। संगीत सोम ने कहा लोगों की बात नहीं सुनते हैं अधिकारी। महाराष्ट्र में सीटों के बंटवारे को लेकर आज होगी महाविकास अघाड़ी की बैठक। तीनों दलों के नेता चुनाव प्रचार को लेकर बनाएंगे रणनीति। 70% सीटों का हो चुका है बंटवारा। शिवसेना यूबीटी के अध्यक्ष उद्धव ठाकरे ने लगाया बीजेपी पर आरोप। विपक्षी खेमे में सेंध लगाने की साजिश रच रही है बीजेपी। शरद पवार गुट को टारगेट करने का आदेश दिया।
NDA के सहयोगी दल आरपीआई के अध्यक्ष रामदास आठवले ने 10 से 12 सीटों की डिमांड की। कहा, लोकसभा चुनाव में चाहिए थी 2 सीटें, लेकिन नहीं दी गई। आठवले ने माझी लाडली बहन योजना की तारीफ। जनसुराज के संयोजक प्रशांत किशोर ने कहा, बिहार विधानसभा चुनाव में SSS यानी कि शराब सर्वे और स्मार्ट मीटर के मुद्दे पर चुनाव लड़ेंगे। शराबबंदी हटाने की फिर से वकालत। बिहार की कानून व्यवस्था पर लालू यादव के उठाए गए सवाल पर आरएलजेपी अध्यक्ष पशुपति पारस ने किया पलटवार। लालू अपने 15 साल के कार्यकाल को याद करें जब बढ़ गया था अपराध का ग्राफ। आरजेडी नेता रोहिणी आचार्य ने कहा, बिहार में चल रहा है गुंडा राज। पार्टी के कार्यकर्ता चंदन यादव के घर पर छपरा पहुंची रोहिणी, परिवार से मुलाकात की। लोकसभा चुनाव के दौरान हुई थी चंदन की मौत। रोहिणी आचार्य पर जेडीयू ने किया पलटवार। पार्टी प्रवक्ता अरविंद निषाद ने कहा, पिकनिक मनाने के लिए बिहार आई हैं रोहिणी आचार्य। नीतीश सरकार पर आरोप लगाने के अलावा उनके पास कोई मुद्दा नहीं है। एनडीए की सहयोगी आरएलजेपी अध्यक्ष पशुपति पारस ने बिहार में सीट की मांग की। विधानसभा चुनाव के लिए मांग उठाई। कहा, पहली पसंद एनडीए, लेकिन मनचाही सीट नहीं मिली तो तय करेंगे अगला कदम। केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान ने झारखंड में एनडीए से गठबंधन पर कहा, बातचीत जारी है, गठबंधन में लड़ेंगे या फिर अलग चुनाव लड़ेंगे, इसका ऐलान जल्द होगा। भोपाल में बीजेपी की पार्षद की महिलाओं ने सरेआम पिटाई कर दी और महिलाओं ने पार्षद पर अवैध वसूली का आरोप लगाया। पार्टी ने पार्षद अरविंद वर्मा को भेजा है नोटिस। चलिए अब 9 सेकंड न्यूज में देख लेते हैं देश से जुड़ी बाकी बड़ी खबरें। जम्मू के रजौरी में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ जारी। कठुआ में सर्च ऑपरेशन, एक आतंकी मारा गया, हेड कांस्टेबल शहीद, एक डेप्यूटी एसपी समेत 2 पुलिसकर्मी घायल। आतंकियों से मुठभेड़ में शहीद हुए हेड कांस्टेबल बशीर अहमद शहादत पर श्रद्धांजलि अर्पित की। कठुआ जिले के कोक गांव में मुठभेड़ के दौरान हुई थी शहादत। जम्मू कश्मीर के कठुआ में मुठभेड़ वाली जगह का ड्रोन फुटेज आया सामने। आसमान से ली गई तस्वीर में नजर आया आतंकी का शव। सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में मारा गया एक आतंकी। एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह आज संभालेंगे भारतीय वायुसेना के प्रमुख का पद। Air chief marshal Vivek Ram Chaudhari की लेंगे जगह। Air chief marshal Vivek Ram Chaudhari आज हो रहे हैं रिटायर। कोलकाता रेप मर्डर मामले में आज सुप्रीम कोर्ट में होगी सुनवाई और आज सीबीआई नई स्टेटस रिपोर्ट कोर्ट में करेगी दाखिल। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जूनियर डॉक्टर्स बनाएंगे आगे की रणनीति। जूनियर डॉक्टर्स ने कोलकाता में रैली निकाली। इंसाफ की मांग को लेकर श्याम बाजार तक मशाल जुलूस निकाला। पीड़ित डॉक्टर के लिए मांगा इंसाफ। टीएमसी के विधायक हुमायूं कबीर की डॉक्टर्स को धमकी, बोले कि जूनियर डॉक्टर्स को काम पर लगाने में मुझे लगेंगे 2 मिनट।
सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई से पहले कोलकाता पुलिस कमिश्नर ने आरजीकर अस्पताल का दौरा किया। पुलिस कमिश्नर ने अस्पताल में सुरक्षा व्यवस्थाओं का जायजा लिया। तिरुपति लड्डू प्रसाद मामले पर दाखिल याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट आज करेगा सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में एसआईटी बनाकर जांच कराए जाने की मांग। आतिशी और केजरीवाल के खिलाफ मानहानि मामले में सुप्रीम कोर्ट में होगी सुनवाई। बीजेपी के नेता ने किया है मानहानि का केस। अग्रवाल समाज के वोटर्स का नाम वोटिंग लिस्ट से काटने के आरोपों से जुड़ा है मसला। पूर्व सांसद मेनका गांधी की याचिका को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट करेगा सुनवाई। विजय उम्मीदवार भुआल निषाद के निर्वाचन को दी थी चुनौती। चुनावी हलफनामे में सभी मुकदमों की जानकारी न देने का आरोप लगाया। समय से फीस न दे पाने के चलते आईआईटी एडमिशन से वंचित रह गए छात्र की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट आज करेगा सुनवाई। कोर्ट ने मामले में आईआईटी को नोटिस जारी कर जवाब मांगा। दिल्ली में डॉक्टर राजेंद्र भाटी को आत्महत्या के लिए उकसाने का मामला। आम आदमी पार्टी विधायक प्रकाश जारवाल मामले में आज राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई। राजेंद्र भाटी ने 18 अप्रैल 2020 को अपने घर में लगा ली थी फांसी। फिल्म अभिनेत्री और सांसद कंगना रनौत की फिल्म इमरजेंसी पर विवाद से जुड़ा मामला आज बॉम्बे हाईकोर्ट में फिर होगी सुनवाई। मथुरा श्री कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह विवाद का मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट में आज होगी अहम सुनवाई। हिंदू पक्ष की तरफ से संशोधित अर्जी कोर्ट में दाखिल की जाएगी। अखाड़ा परिषद के पूर्व अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी खुदकुशी का मामला इलाहाबाद की जिला अदालत में आज सुनवाई। आरोपी आनंद गिरी की तरफ से उनके वकील का वकालतनामा दाखिल किया जाएगा। अब 9 सेकंड न्यूज में आसमान से बरस रही आफत की बात करेंगे, जिसने देश और विदेश में जनजीवन को अस्त व्यस्त कर दिया है। बिहार के सीतामढ़ी में बागमती नदी का तटबंध टूटने से इलाके के कई गांवों में बाढ़ के हालातों का जायजा लेने के लिए पहुंचे डीएम और एसपी। राहत बचाव काम में तेजी लाने के निर्देश दिए। मोतिहारी में भारत नेपाल बॉर्डर से सटे कई गांवों में बाढ़ का खतरा। भारी बारिश की वजह से उफान पर बरसाती नदियां, सड़क के ऊपर बह रहा 3 से 4 फीट तक पानी। नेपाल में हो रही भारी बारिश से नदियों में उफान। बिहार के सुपौल में कोसी नदी के जलस्तर में बढ़ोतरी। सुपौल जिले के कई इलाकों में बाढ़ के हालात। बाढ़ के कारण आम जनजीवन अस्त व्यस्त। मधुबनी में कोसी नदी का जलस्तर बढ़ा। नेपाल में भारी बारिश की वजह से उफान पर कोसी नदी के तटीय इलाकों में बाढ़ की स्थिति। सैकड़ों परिवार घर छोड़कर ऊंचे स्थलों पर हुए शिफ्ट। पश्चिम चंपारण जिले में हो रही बारिश की वजह से बाढ़ जैसे हालात। अशोक स्तंभ परिसर में बाढ़ का पानी भरा। सड़कों पर 5 फीट तक पानी बहता दिखा। लोगों को हो रही आवाजाही में दिक्कत। दरभंगा में कोसी नदी में पानी बढ़ने से तटबंध में कटाव। प्रशासन ने शुरू की तटबंध की मरम्मत। आसपास बसे लोगों में दहशत का माहौल।
बाढ़ की मार झेल रहा झारखंड का साहिबगंज। 11 ग्राम पंचायत के 1 लाख से ज्यादा लोग बाढ़ से प्रभावित। लोगों के घरों में घुसा पानी, लोगों की मुश्किलें बढ़ी, हजारों लोग घर छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर शिफ्ट हुए। बिहार में बाढ़ की स्थिति को लेकर गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने मीटिंग की। एनडीआरएफ अधिकारियों के साथ ये बैठक हुई। गृह राज्य मंत्री ने कहा, बिहार में बाढ़ की स्थिति गंभीर है, हालात पर राज्य और केंद्र सरकार की नजर। गुजरात के जूनागढ़ शहर में भारी बारिश और सड़कें, रिहायशी इलाके हुए जलमग्न। प्रशासन ने लोगों से की बेवजह घरों से बाहर न निकलने की अपील। गुजरात के अंबाजी में भारी बारिश के कारण शहर में जलभराव, लोगों को आवाजाही में दिक्कत। वडोदरा में बाढ़ की आशंका के चलते सभी स्कूलों में छुट्टी। बाढ़ को लेकर यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ का एक्स पर पोस्ट, लिखा, लोगों को बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, सरकार हर परिस्थिति से निपटने में सक्षम है। अधिकारियों को दिए क्षेत्र भ्रमण करने के निर्देश। यूपी के कुशीनगर में नारायणी नदी का कहर, बाढ़ की चपेट में इलाके के कई गांव। गंडक नदी भी फिर से मचा रही है तबाही। नेपाल के गंडक बैराज से 5,65,000 क्यूसेक पानी छोड़ने पर कई गांवों में बाढ़ की स्थिति। यूपी के महराजगंज में भी बाढ़ की चपेट में आए कई गांव, खेत खलिहान सब पानी में डूबा। सड़कें, रिहायशी इलाके पानी से डूबे, लगभग 22,000 की आबादी प्रभावित। यूपी के श्रावस्ती में राप्ती नदी के कहर से कई गांवों में पानी घुसा, सड़कों पर बह रहा है कई फीट तक पानी। तटबंध के 50 मीटर से ज्यादा हिस्से को नुकसान पहुंचा, कई गांवों में बाढ़ का पानी घुसने की आशंका। मध्य प्रदेश के रतलाम में भारी बारिश की वजह से कई इलाके जलमग्न। दो बत्ती चौराहे पर नजर आ रहा पानी पानी। दीनदयाल नगर इलाके में सड़क में बने गड्ढे में गिरा बाइक सवार। मध्य प्रदेश के उज्जैन में शिप्रा नदी का जलस्तर बढ़ा, घाटों पर पानी पहुंचने पर श्रद्धालुओं को किया गया अलर्ट, श्रद्धालुओं को घाटों पर जाने से रोका गया। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का बयान, उत्तर बंगाल में बाढ़ की स्थिति चिंताजनक, केंद्र सरकार पर मदद न करने का आरोप लगाया। राज्य सरकार युद्ध स्तर पर बाढ़ से निपट रही है। दिल्ली के कार शोरूम में फायरिंग मामला, मंत्री सौरभ भारद्वाज ने घटनास्थल का दौरा किया, सुरक्षा व्यवस्था को लेकर सवाल उठाए, उपराज्यपाल से भी करने वाले हैं मुलाकात। मुंबई में कोचिंग सेंटर संचालकों के खिलाफ एफआईआर, नाबालिग लड़की के यौन उत्पीड़न का मामला, पीड़ित लड़की का आरोप, संचालकों ने उसे कोचिंग सेंटर में जल्दी आने और देर तक रुकने के लिए मजबूर किया। इंदौर के हीरानगर में सामने आया धर्म परिवर्तन की साजिश का मामला, हिंदू जागरण मंच के कार्यकर्ताओं ने आरोप लगाया, 25 से 30 हिंदू महिलाओं को पैसों का लालच देकर धर्म परिवर्तन कराने की कोशिश। गाजियाबाद में भी सामने आया धर्मांतरण का मामला, बीमारी ठीक करने और पैसों का लालच देकर किया जा रहा धर्म परिवर्तन, एक शख्स गिरफ्तार, पादरी राजू और दूसरे लोगों की तलाश जारी। रांची के लालपुर थाना क्षेत्र में सड़क पर मांस मिलने की वजह से हंगामा, नगर निगम के कचरा उठाने वाले ट्रैक्टर से गिरा था मांस का टुकड़ा, पुलिस कर रही है मामले की जांच।
गाजियाबाद के थाना लोनी में बच्ची के अपहरण का सीसीटीवी फुटेज वायरल। बच्ची के मामा पर अपहरण करने का आरोप। मां की मौत के बाद अपने पिता के साथ रह रही थी बच्ची, पारिवारिक विवाद की आशंका। बदलापुर मामले में आरोपी अक्षय शिंदे के शव को दफनाया गया। शांतिनगर शमशान घाट में अंतिम संस्कार हुआ। शिवसेना के शिंदे गुट के कार्यकर्ताओं ने शव दफनाने का विरोध किया। और चलिए अब आगे बढ़ेंगे। तेंदुए ने कहां पर दहशत फैलाई है, हाथियों का आतंक कहां पर है, कहां लोग परेशान हैं। 9 सेकेंड न्यूज में राज्य से जुड़ी बड़ी खबर। ठाणे में बार और रेस्टोरेंट में लगी आग और सूचना मिलने पर 5 दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची। आग लगने का कारण अभी तक पता नहीं चल पाया। आगरा में भी मसाला फैक्ट्री में लगी भीषण आग, कुछ ही देर के अंदर धू धू कर जलती दिखी मसाला फैक्ट्री। शॉर्ट सर्किट से आग लगने की संभावना। पुणे में शीशा फैक्ट्री में बड़ा हादसा, ट्रक से बॉक्स उतारते समय नीचे दबे 6 मजदूर, 4 की मौत, 2 की हालत नाजुक। शीशे से भरे बॉक्स उतारने के दौरान हुआ हादसा।